ये तो बच्चे बच्चे को पता होगा thumbs up और thumbs down का क्या मतलब होता है। Thumbs up यानी लाइक और thumbs down यानी डिसलाइक। तो एक इंडिकेशन, एक सिग्नल rejection और disapproval का। और इसके अलावा जो यहाँ पर इम्पोर्टेंट पॉइंट है भाई, थम्स के साथ एस है और इसे इस तरह से मत लिख देना एस्ट्रोफे एस लगाकर, वो गलत है वही तरीका। और ज़्यादातर इडियम्स में ये देखने को मिलता है नॉन जो है वो प्लूरल होता है। कहने का मतलब ये है कि यहाँ जो ये थम्स के साथ एस है ये भी नहीं हटने वाला, चाहे भी मैं इसके पहले article ए क्यों ना लगा दूँ। जैसे अगर मैं बोलता हूँ, जैसे भी इस वीडियो के लिए मुझे एक लाइक दो, give me a thumb up कुछ नहीं होता, ठीक है, तो ये होगा thumbs up, राइट। या फिर मैं बोल सकता हूँ give me the thumbs up, और वो पीने वाले नहीं, बात नहीं कर रहा मैं, give me the thumbs up, उसकी स्पेलिंग वैसे भी अलग होती है, उसमें बी नहीं होता। तो give me a thumbs up या फिर give me the thumbs up, दोनों बोल सकते हो आप। और जो डिफरेंस है इनमें देखिए, ज़्यादातर आप देखोगे ये जो ए वाला thumbs up है इसका यूज़ होता है इनफॉर्मल बोलचाल में, और ये द thumbs up इसका यूज़ देखने को मिलता है फॉर्मल बोल सकते हो लिखने में। और जैसे उदाहरण के लिए अभी applied for a loan but the bank gave us the thumbs down, तो हमने अप्लाई किया था भाई लोन लेने के लिए बैंक से, पर बैंक ने हमें क्या दिया, thumbs down, एक rejection disapproval देखने को मिला, बैंक ने लोन देने से मना कर दिया। और आगे अब मैं ये बताने जा रहा हूँ भाई इस थम्स के साथ एस क्यों है। देखिए इस इडियम की उपज ये माना जाता है, ये हुई है भाई रोमन एम्पी थिएटर। एम्पी थिएटर आपने देखा होगा, एक तरह का मैदान होता है, मूवीज़ में देखा होगा, जहाँ पर भाई स्पेक्टेटर्स दर्शक बैठे हुए होते हैं, चारों ओर राजा रानी बैठे हुए होते हैं और उन सभी का एंटरटेनमेंट चला होता है, और नीचे कोई जंगली जानवरों से लड़ रहा होता है अपनी जान पर खेल कर, या फिर एक ऐसी सिचुएशन होती है कि भाई एक को जान से ख़त्म ही कर देना होता है। तो यहाँ पर थम्स बात हो रही है उन सभी दर्शकों के अंगूठों की। तो अगर वहाँ पर जो भी दर्शक हैं वो thumbs down गेस्चर एक सिग्नल किया करते थे वहाँ पर कि भाई राजा की तरफ कि भाई उस डिफीटेड हारा हुआ जो ग्लैडिएटर है, ग्लैडिएटर यानी ये जो लड़ रहे होते हैं इन्हें हम बोलते हैं ग्लैडिएटर। तो जो भी हारा हुआ आदमी है उसे मार दिया जाए। जैसे वो सभी thumbs down कर रहे हैं, फिर उसे अंगूठे के नीचे कुचल दो या फिर उसका अंगूठे से गला घोंट दो, thumbs down. और thumbs up गेस्चर एक सिग्नल हुआ करता था कि भाई उसे छोड़ दिया जाए। और फाइनली ये आपका काम है, जल्दी से बता दो इस idiom thumbs up का क्लोजेस्ट मीनिंग। पहला ऑप्शन क्या है? गिव द ग्रीन लाइट या give the nod, give a pat on the back या फिर ऑल ऑफ द अबव। तो जो वाला भी लग रहा है आपको ये होगा सही। लिख दो अपना अपना आंसर नीचे कमेंट बॉक्स में।
तो यहाँ पे करते हैं इस वीडियो को एंड। ऐसी ही और वीडियो देखने के लिए सब्सक्राइब कर दीजिए हमारा चैनल I Imp Vocabulary। अब मिलते हैं अगली वीडियो में एक अच्छी सी वोकैब के साथ। धन्यवाद।